हाय एवरीवन, मेरा नाम है देव टनगुली और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel the twin bros में। आज की इस वीडियो में हम An Imperial Capital Vijayanagar के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यानी कि हमारी Fasna Pakka Hai सीरीज को देखने वाले हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए सीधे बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर वन के ऊपर। Describe the various efforts made by scholars to reconstruct the history of Vijayanagar Empire from the ruins of Hampi up to the century. तो सीधे इसका आंसर देख लेते हैं। सबसे पहले ये जो इंपॉर्टेंट नाम है इसको आप याद रखिएगा, कॉलिन मैकेंजी। इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं। ये वो हैं जिन्होंने 1800s में हमारे जो हम्पी के रुइंस थे उनको पहली बार फाइंड किया था। ये हमारे ईस्ट इंडिया कंपनी के एक ऑफिशियल थे, एक एम्प्लॉय थे, जिन्होंने फर्स्ट सर्वे जो मैप्स थे इस जगह के वो भी बनाए थे। इसके बाद यहाँ के ज-, बाकी जो डिटेल्स हैं हमें वो मिलती है हमें अलग-अलग सोर्सेज से। फॉर एग्जांपल एक सोर्स है जो यहाँ के अलग-अलग टेम्पल्स के जो प्रीस्ट थे उनकी मेमोरी के थ्रू हमें पता चलता है इनके बारे में। इसके बाद 1856 के बाद से जो फोटोग्राफर्स थे उन्होंने यहाँ की पिक्चर्स ली अलग-अलग जगहों की, जिनके थ्रू बाकी जो स्कॉलर्स थे उन्होंने उनको देखा, उनको स्टडी करना शुरू किया। 1836 के बाद से एपिग्राफिस्ट यानी कि वो लोग जो इंस्क्रिप्शंस को स्टडी करते हैं उन्होंने अलग-अलग इंस्क्रिप्शंस को यहाँ से कलेक्ट करना चालू किया, उनकी स्टडी करना चालू किया और अलग-अलग इंस्क्रिप्शंस के थ्रू यहाँ की डिटेल्स को समझा। इसके अलावा हमारे पास कुछ अकाउंट्स देखने को मिलते हैं, तेलुगु, कन्नड़, तमिल, संस्कृत और फॉरेन ट्रैवलर्स जो थे उनके अकाउंट्स, ये सब भी हमें डिटेल्स देते हैं यहाँ के अलग-अलग चीज़ों के बारे में। अब इस चैप्टर में कुछ भी और पढ़ने के पहले आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे कौन सी कौन सी डायनेस्टी थी। तो ये ऑर्डर में डायनेस्टी मैंने यहाँ पे लिख दी है। संगम डायनेस्टी सबसे पहली डायनेस्टी थी, इंपॉर्टेंट नाम है, वन मार्क में आ जाता है। और तुलुवा डायनेस्टी बहुत इंपॉर्टेंट डायनेस्टी थी। क्यों थी? क्योंकि कृष्णदेव राय इस डायनेस्टी को बिलोंग करते थे। कृष्णदेव राय के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस बन जाते हैं और बहुत सारे क्वेश्चंस आ भी चुके हैं पास्ट में, तो हर एक डिटेल जो इनके बारे में हम पढ़ेंगे वो इंपॉर्टेंट है। Why is Krishnadev Raya considered as the greatest ruler of the Vijayanagar Empire? Explain. तो हम उनको पूरा देख लेते हैं। ये तुलुवा डायनेस्टी को बिलोंग करते थे। इनकी डायनेस्टी में तुंगभद्रा और कृष्णा रिवर्स के बीच का जो लैंड था उसको अक्वायर किया। जो उड़ीसा के किंग थे और जो बीजापुर के सुल्तान थे, इन लोगों पर अटैक्स किए गए, इनको डिफीट किया गया, इनको कंट्रोल में किया गया। तो मिलिट्री स्टैंड जो थी इस टाइम पे हमारे इस एम्पायर की वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। और मिलिट्री के अलावा जो पीस ऑफ प्रॉस्पेरिटी थी इस एम्पायर में वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। तो ओवरऑल एक बैलेंस्ड इनका एम्पायर था और काफ़ी ज़्यादा प्रॉस्पेरस इनका एम्पायर था। प्रॉस्पेरिटी हमें इनकी टेम्पल्स में भी देखने को मिलती है। काफ़ी ज़्यादा टेम्पल कंस्ट्रक्शन का काम किया जाता था और जो पुराने टेम्पल्स थे उनके ऊपर भी कंस्ट्रक्शन किया जा रहा था। बहुत सारे गोपुराम ऐड किए जा रहे थे। तो हैवी कंस्ट्रक्शन इनके अंडर में हमें देखने को मिलता है। गोपुरम के से रिलेटेड हम क्वेश्चन आगे देखने वाले हैं, तो अगर आपको ये याद नहीं है तो हम आगे इसकी डिटेल्स देख लेंगे। इसके साथ साथ ही also founded a suburban township near Vijayanagar. इसका मतलब विजयनगर के पास में एक और इन्होंने टाउन बनाया लोगों के रहने के लिए, जिसका नाम इन्होंने अपनी मदर के नेम पे रखा, नागलापुरम।
अगला क्वेश्चन भी हमारा कृष्णदेव राय से रिलेटेड ही है। Why did strain begin to show within the imperial structure after the death of Krishna Deva Raya in 1529? या फिर आपको क्वेश्चन सिंपली इतना लिखने के लिए भी आ सकता है कि भाई जो वॉर हुई थी उसके बारे में आप बताओ, तो हम पूरे को देख लेते हैं। कृष्णदेव राय की डेथ के बाद जो सक्सेसर्स आए वो अपने जो मिलिट्री चीफ्स थे, जो नायक्स थे, उनको कंट्रोल नहीं कर पाए। जो नायक्स थे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल भी होने लगे, किंग्स के अगेंस्ट भी जाने लगे। अब 1542 के बाद अरविडु डायनेस्टी जो थी वो पावर में आ गई थी, डायनेस्टी शिफ्ट हो गई थी। और अब हमारे जो विजयनगर के रूलर्स थे ये भी चाहते थे कि भाई हमारी थोड़ी एरिया बड़े एक्सपेंशन हो। जो सल्तनत के रूलर थे ये भी चाहते थे। तो हुआ यूँ कि कुछ पॉलिसीज जो हमारे विजयनगर के रूलर्स ने अपनाई वो सल्तनत के अगेंस्ट चली गई और जो अलग अलग सुल्तान थे वो कंबाइन हो गए, उन्होंने Vijayanagar Empire को पूरा अटैक कर दिया और उनको हरा दिया। इसको हम एक बार देख लेते हैं। इस पूरा जो लड़ाई हुई थी उसका नाम था राक्षसी तंगाड़ी। ये राजा जो हमारे राम राय थे इनकी पॉलिसीज के कारण हुई थी 1565 में। ये चीफ मिनिस्टर थे हमारे विजयनगर के। इन्होंने क्या सोचा कि हम सुल्तानों को आपस में लड़ा देंगे, इससे हमारा बेनिफिट हो जाएगा। लेकिन एट the end हुआ क्या, जो हमारे बीजापुर, अहमदनगर और गोलकोंडा के जो सुल्तान थे उन्होंने एकदम अलाइड फोर्सेस बना लिया और उन्होंने मिल के इनको हरा दिया। इस वॉर को हम बोलते हैं battle of Rakshasi Tangadi, also known as Talikota. इसके बाद से जो हमारा पूरा विजयनगर का डिक्लाइन था वो शुरू हो गया। इसके बाद हमारा जो फोकस था पूरा एम्पायर का वो ईस्ट ईस्टवर्ड शिफ्ट हो गया, जहां से अरविडु डायनेस्टी ने रूल किया, पहले पेनुकोंडा में और फिर चंद्रगिरी में। ये नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको पूरा एक स्टोरी लाइन पता होना चाहिए। Relations between sultans and the Rayas were not always inevitably hostile, substantiate. तो एक बात तो हो गई भाई कि इनके बीच में लड़ाई हुई थी, इनके बीच में प्रॉब्लम्स थी, डिफरेंसेस थे, लेकिन हमेशा से ऐसा नहीं था कि ये लोग लड़ाई ही करना चाहते थे। इसका एग्जाम्पल्स हमें देखने को मिलते हैं। कृष्णदेव राय ने सल्तनत के क्लेमेंट ऑफ टू पावर, यानी कि ऐसे लोग जिनको पावर में आना था उनमें से कुछ को सपोर्ट किया। ऐसे ही the Yavana kingdom के स्टेब्लिशर का टाइटल इनको दिया गया था, जिस पे इनको काफ़ी ज़्यादा प्राइड था। तो इससे समझ में आता है कि अपने आसपास के रूलर्स को, सुल्तान्स को सपोर्ट करना चाहते थे। तो जब कृष्णदेव राय की डेथ हुई तब भी हमें देखने को मिलता है कि जो बीजापुर के सुल्तान थे इन्होंने हेल्प किया कि भाई जो डिस्प्यूट्स हो रहे हैं सक्सेसर बनाने के लिए विजयनगर में उसको हम सॉल्व कर सकें। तो दोनों तरफ से हमें देखने को मिलता है कि जो विजयनगर के किंग्स थे ये भी चाहते थे कि सुल्तान वगैरह और बाकी जो सल्तनत से हमारे यहाँ के, यहाँ पे पीस स्टेब्लिश हो, प्रॉस्पेरिटी आए। जो हमारे सल्तनत थे वो भी चाहते थे कि हर जगह स्टेबिलिटी हो, लेकिन जो रा, राम राय की जो पॉलिसीज थी उनके कारण यहाँ पे वॉर हो गई। Who were Nayaks, what languages did they speak? अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, मेनली जो क्वेश्चन है वो अमर नायक सिस्टम के बारे में आता है, लेकिन उसके पहले आपको पता होना चाहिए कि नायक्स कौन थे। तो ये मिलिट्री चीफ्स थे, इनके खुद को इनके एरिया असाइन किए जाते थे, इनके खुद के फोर्ट होते थे, इनकी आर्म्ड फोर्सेस होती थी। They move from one place to another और इनके साथ साथ पेजेंट्स भी मूव करते थे in search of fertile land, in search of place to settle.
ये जो चीफ्स थे इनको हम नायक्स बोलते थे और ये जनरली तेलुगु या और कन्नड़ लैंग्वेज स्पीक करते थे। जनरली इसके साथ हमें ये भी देखने को मिलता है कि किंग को ये सपोर्ट करते थे, इनकी आर्म फोर्सेस किंग को सपोर्ट करती थी, किंग के अंडर में खुद को देखते थे, लेकिन ये कई बार किंग के अगेंस्ट भी चले जाते थे। जैसे कि हमने देखा था कृष्णदेव राय के बाद ये बहुत सारे रेबेलियस नायक्स हमें देखने को मिल रहे थे और जब इस एम्पायर का पूरा डाउनफॉल आया तब यही हुआ था कि बहुत सारे रेबेलियंस हमें देखने को मिल रहे थे, नायक्स अपने खुद के इंडिपेंडेंट स्टेट्स बनाने लगे थे, जिसके कारण जो डाउनफॉल था वो बहुत स्पीड से आया था। अब एक बहुत important question, examine how the Amar Nayak system was a political innovation of the Vijayanagar empire. इसको आप ध्यान से सुनिएगा। जो बहुत सारे फीचर्स इस अमर नायक सिस्टम के थे वो इक्ता सिस्टम से डिराइव होते हैं, जो कि हमारे दिल्ली सल्तनत का एक सिस्टम था। इसमें हुआ क्या करता था, मिलिट्री कमांडर्स होते थे जिनको अपने अपने टेरिटरीज दे दिए जाते थे राया की तरफ से कि आप यहाँ पे रूल करेंगे। यहाँ पे ये लोग टैक्स वगैरह कलेक्ट करते थे, जितने भी यहाँ के लोग थे, पेजेंट्स हो गए, क्राफ्ट पर्सन हो गए, ट्रेडर्स हो गए, इनसे टैक्स लेते थे। कुछ पार्ट अपने पास रखते थे अपनी आर्मी के लिए, अपने एलिफेंट्स के लिए, अपने हॉर्सेस के लिए, अपने लिए, और बाकी का पार्ट ये लोग दिया करते थे रायास को। ये एनुअली जो किंग होता था उसको ट्रिब्यूट भी सेंड करते थे और उसके सामने पर्सनली भी अपियर होते थे, गिफ्ट्स वगैरह लेके जाते थे रॉयल कोर्ट में। किंग्स इनको अपने अंडर में रखने के लिए, इनके ऊपर अपनी पावर दिखाने के लिए इनको कई बार जगह से शिफ्ट भी कर देते थे कि अब भाई ये आपका एरिया नहीं, आपको वहाँ जाके रूल करना है, वहाँ जाके टैक्स कलेक्शन करना है, ताकि किंग की भी जो अथॉरिटी है वो इनके सामने दिखती रहे। लेकिन हमें ये भी देखने को मिला है कि किंग्स के अगेंस्ट भी ये लोग चले जाते थे, जिसके कारण जो कोलैप्स आया था हमारे एम्पायर का वो हेस्टन हो गया था, वो जल्दी से आ गया था। Describe the main features of water resources of Vijayanagar empire. एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर ये है यहाँ लोकेशन का कि तुंगभद्रा रिवर का नेचर नेचुरल बेसिन यहाँ पे बनता है, जिससे वाटर रिवर में जाता है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है हमारे यहाँ का वाटर का। ग्रेनाइट हिल्स यहाँ के एरिया को सराउंड करती हैं, जिससे बहुत सारे स्ट्रीम्स फ्लो होती हैं, वाटर में कनेक्ट होती हैं। इसके बाद अब ये वो एरिया जहाँ पे रेनफॉल ज़्यादा नहीं होता, एक एरिड जोन है हमारे पेनिनसुला का, तो यहाँ पे वाटर रिसोर्सेज की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाती है, रेन वाटर को स्टोर करना इंपॉर्टेंट हो जाता है, जिसके लिए फिफ्टीन सेंचुरी के बाद कमलापुरम टैंक बनाया गया था, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट टैंक है, इस नाम को आप याद रखिएगा। इसके थ्रू यहाँ पे इरिगेशन भी किया जाता था, रॉयल सेंटर में भी वाटर को पहुँचाया जाता था। इसके अलावा हिरिया कैनल, हिरिया कैनल का आप याद रखिएगा किसने बनाया था, इस बार के सैंपल पेपर में यही क्वेश्चन पूछा गया है कि संगम डायनेस्टी के किंग्स ने इनको बनाया था। तो ये दो इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज इनको आप याद रखिएगा। Explain why Abdul Razzaq, a Persian ambassador, was greatly impressed by the fortification of Vijayanagar empire during the fifteenth century. Fortification बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें जनरली क्वेश्चन अब्दुल रजाक से रिलेटेड आता है, कभी कभार पेस का डिस्क्रिप्शन पूछ लिया जाता है, हम पूरा डिस्क्रिप्शन देखने वाले हैं। और यहाँ पे जो एनसीईआरटी के वर्ड्स हैं वो थोड़े डिफिकल्ट है, तो पूरा मैं अच्छे से एक्सप्लेन इसको कर दूंगा, तो एक बार ध्यान से इसको सुनिएगा।
अब्दुल रजाक कौन थे? ये एक एम्बेसडर थे जो कि कैलिकट आए थे पर्शिया से, और ये बहुत ज़्यादा इंप्रेस हो गए थे यहाँ की फोर्टिफिकेशन देख के। यहाँ पे सेवन लाइन्स ऑफ फोर्ट्स इन्होंने देखे तो उन्होंने बोला भाई ये तो गजब है, क्योंकि यहाँ पे जो हमारी फोर्टिफिकेशन थी वो ऐसी नहीं थी कि सिर्फ इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स को हमने कवर कर लिया वॉल से, बल्कि बहुत सारी चीज़ें एग्रीकल्चर लैंड्स भी कवर कर लिए गए थे, जो हमारे फॉरेस्ट एरिया था उनको भी कवर कर लिया था। तो बहुत मैसिव स्केल पे फोर्टिफिकेशन किया गया था। इसको मेजनरी कंस्ट्रक्शन किया गया था, मैसिव मेजनरी कंस्ट्रक्शन, यानी कि बड़े-बड़े जो पत्थर थे उनको यूज़ किया गया था यहाँ की वॉल्स बनाने के लिए। And it was slightly tapered, slightly tapered यानी कि नीचे से थिक थे, ऊपर की तरफ से थोड़े पतले थे। इस तरीके के स्टोन्स यहाँ पे यूज़ किए गए थे वॉल्स बनाने के लिए। इंटरेस्टिंगली यहाँ पे मोटा या फिर कोई सीमेंटिंग एजेंट यूज़ नहीं किया गया था, बल्कि वेज शेप थे, यानी कि एक तरफ से मोटे थे एक तरफ से पतले थे, तो वो एक दूसरे में फिक्स हो जाते थे। तो यहाँ पे कोई भी सीमेंटिंग एजेंट की जरूरत नहीं पड़ी थी पूरे कंस्ट्रक्शन में। Walls was of earth packed with rubble, यानी कि वॉल्स के बीच में जो गैप है वहाँ पे मिट्टी हो गया और पत्थर के टुकड़े वगैरह हो गए, उनको डाल दिया गया ताकि उसको और स्ट्रेंथन किया जा सके। रेक्टेंगुलर बेस्टियंस प्रोजेक्टेड आउटवर्ड्स, यानी कि ये जो हमारी वॉल है इसमें बेस्टियंस बनाए गए थे, इनको डिफेंस पर्पस के लिए बनाया जाता है, तो बेस्टियंस भी इन वॉल्स में बनाए गए थे। फोर्टिफिकेशन बहुत इंप्रेसिव किया गया था। सबसे इंप्रेसिव बात इसकी क्या थी कि इनमें एग्रीकल्चर जो ट्रैक्ट्स थे उनको भी इंक्लूड किया गया था। अब क्यों किया गया था वो हम अगले आंसर में देखेंगे। अब्दुल रजाक ने बोला कि between the first, second and third lines were cultivated fields, gardens and houses, तो इन सब चीज़ों को कवर किया गया था। फिर पेस ने बोला कि जब आप पहले सर्किट से वॉल के अंदर घुसते हो, उसके बाद जब सिटी एंटर करते हो तो उसके बीच में एक बहुत बड़ा डिस्टेंस है, जहाँ पे हमें फील्ड्स देखने को मिलते हैं, जहाँ पे राइस ग्रो किया जा रहा है, जहाँ पे हमें गार्डन्स देखने को मिलते हैं, जहाँ पे हमें वाटर बॉडीज देखने को मिलते हैं, जिसमें से दो लेक्स में से वाटर यूज़ किया जा रहा है। इस साइड में जो मैंने बॉक्स डाला है वो इन्फॉर्मेशन के लिए डाला है, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, या आप अलग-अलग आंसर्स में यूज़ कर पाओगे। इससे क्वेश्चंस कोई बन जाए इसके चांसेस कम है, लेकिन ये आप आंसर्स में यूज़ कर पाओगे, तो इसको आप पढ़ सकते हैं। Examine the significance of enclosing agricultural land within the fortified area of the city of Vijayanagar. तो पहले के टाइम पे क्या होता था, जब वॉर्स होती थी तो सीज किया जाता था, यानी कि जैसे कि ये एक एम्पायर है तो इसको घेरा जाता था। तो अब इस घेरने का पर्पस क्या होता था, सीजेस का पर्पस क्या होता था कि ये जो एम्पायर है इसको फूड ही ना मिल पाए। अगर इनके मान लेते हैं जो एग्रीकल्चरल एरियाज है वो बाहर है, तो अब इनको फूड सप्लाई हो ही नहीं पाएगा। जो सीजेस थे वो कई बार मंथ्स तक चलते थे, कई बार ईयर्स तक भी लास्ट करते थे। तो इसलिए जो हमारे विजयनगर के एम्पायर थे उन्होंने एक बहुत हैवी अप्रोच अपनाई। उन्होंने बोला कि भाई हमें बड़े-बड़े ग्रेनरीज नहीं बनाने कि भाई हम मंथ्स तक सर्वाइव कर जाएंगे, इतना फूड हम स्टोर कर लेंगे अंदर ही। नहीं, हम अपने जो एग्रीकल्चरल ट्रैक्ट्स हैं उनको ही अपने फोर्टिफिकेशन के अंदर, अंदर रखेंगे, ताकि जब आप सीज करेंगे तो आप हमारे, अ, एग्रीकल्चर ट्रैक्ट्स तक भी नहीं पहुंच पाएंगे। तो ये एक स्ट्रेटेजी थी जो इन्होंने अपनाई थी। What was the King's Palace? Write in detail about two of its most impressive platforms. तो हमें देखने को मिला है कि एक बहुत बड़ा एक एरिया है जिसको पूरा वॉल से कवर किया गया है। ये one of the largest enclosure है, लेकिन इसका क्या पर्पस था ये हमें क्लियर नहीं है। नाम किंग्स पैलेस है, लेकिन किंग यहाँ पे रहते थे या नहीं रहते थे ये क्लियर नहीं है, इसका कोई एविडेंस नहीं है। इसके अंदर हमें दो चीज़ें देखने को मिलती है, एक ऑडियंस हॉल, दूसरा है महानवमी डिब्बा।
महानवमी डिब्बा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन पहले हम देखेंगे ऑडियंस हॉल की डिटेल्स। तो ये ऑडियंस हॉल का क्या पर्पस था वो हमारे सामने क्लियर नहीं है। इसमें काफ़ी ज़्यादा हाई वॉल्स हैं, बहुत सारे पिलर्स हैं, पिलर्स के ऊपर एक सेकंड फ्लोर भी बनाया गया था, लेकिन इतने ज़्यादा पिलर्स हैं नीचे कि नीचे तो ज़्यादा जगह बचती ही नहीं है, तो अब नीचे जगह ही नहीं है, तो ये हॉल यूज़ किस लिए किया जाता था इसका हमें क्लियर एविडेंस नहीं मिलते हैं। इसके बाद the Mahanavami Dibba in the royal centre of Vijayanagar has been assigned name on the basis of its form of building as well as its function. Elaborate. तो इसके फंक्शंस पूछे जा सकते हैं, इसका फिजिकल लेआउट पूछा जा सकता है, इसके जितने भी यहाँ पे सेरेमनीज होते थे वो पूछा जा सकता है। आप देख सकते हैं कितने सारे क्वेश्चंस इससे पूछे जा सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सिटी के one of the highest points में इसको बनाया गया था। 11,000 स्क्वायर फीट इसकी बेस, 40 फीट इसकी हाइट। यहाँ पे वुडन स्ट्रक्चर्स भी सपोर्ट करता था जो कि अब सर्वाइव नहीं करे। इसमें हमें रिलीफ कार्विंग्स देखने को मिलती हैं, यानी कि आपने देखा होगा वॉल्स पे हम कार्व करके कुछ स्कल्पचर्स, कुछ डिजाइन्स बना देते हैं, उभरती हुई डिजाइन्स उस वॉल्स पे, तो वो यहाँ पे देखने को मिलती है। अब महानवमी से आप याद रखिएगा जो इसके रिचुअल्स होते थे, जो सेरेमनीज वगैरह होते थे, वो महानवमी के फेस्टिवल के साथ कोइंसाइड करते होंगे, कोलाइड करते होंगे। महानवमी जिसको हम कई जगह पे नवरात्रि, कहीं पे महानवमी, कहीं पे दुर्गा पूजा, कहीं पे दशहरा भी बोलते हैं, इसके साथ यहाँ के रिचुअल्स कोइंसाइड करते होंगे। यहाँ पे रिचुअल्स में क्या-क्या होते थे, सबसे पहले तो जो हमारे किंग्स वगैरह हो गए विजयनगर के, वो अपनी प्रेस्टीज, अपनी पावर को शो करते थे, अपनी सोवरेनिटी यानी कि अपनी जो अथॉरिटी है बाकी लोगों पे उसको शो करते थे। इसके साथ साथ इमेज वर्शिप की जाती थी, स्टेट हाउस की वर्शिप की जाती थी, अलग-अलग एनिमल्स की सेक्रीफाइसेस परफॉर्म किए जाते थे। इसके अलावा बहुत सारे परफॉर्मेंसेस किए जाते थे, जैसे कि हम नॉर्मल फंक्शंस में करते हैं, dances, wrestling matches, processions of caparison horses, elephants and chariots and soldiers, यानी कि इन सबको सजाया धजाया जाता था, इनके मार्चेस वगैरह किए जाते थे, इनके शोज किए जाते थे, इनके परफॉर्मेंसेस किए जाते थे, रिचुअल प्रेजेंटेशंस किए जाते थे किनके सामने, हमारे किंग्स के सामने, उनके जितने भी चीफ गेस्ट आते थे उनके सामने, जितने भी नोबल्स होते थे उनके सामने सारे परफॉर्मेंसेस किए जाते थे। जो लास्ट डे होता था उसमें जो किंग है वो अपनी और अपने नायक्स की आर्मी है उसको इंस्पेक्ट करते थे, और जितने भी नायक्स हैं वो बड़े-बड़े गिफ्ट लेके आते थे अपने किंग के लिए। तो ये पूरा हो गया महानवमी का description. Give a description of Lotus Mahal and Hazar Ram temple of Vijayanagar empire. जो लोटस महल जो नाम है ये ब्रिटिशर्स ने दिया है नाइनटीन सेंचुरी में, इसका क्या यूज होता था ये हमारे लिए क्लियर नहीं है। कॉलिन मैकेंजी के मैप का ये सजेशन है कि मे बी एक काउंसिल चैम्बर की तरह इसको यूज़ किया जाता होगा जहाँ पे किंग अपने एडवाइजर्स के साथ मीटिंग वगैरह किया करते होंगे। फिर आता है हज़ार राम टेम्पल। जनरली जो हमारे टेम्पल्स थे वो सेक्रेड सेंटर में बनाए जाते थे, लेकिन ये है हमारे रॉयल सेंटर में। तो रॉयल सेंटर में मे बी जो किंग है उनकी फैमिली है वो इसको यूज़ किया करते होंगे, तो ये उनके लिए होगा। यहाँ पे जितने भी इमेजेस है सेंट्रल श्राइन की वो तो ऑफकोर्स मिसिंग है, लेकिन जो स्कल्प्टेड इमेजेस हैं वो सारी सर्वाइव करती हैं। यहाँ पे हमें रामायण के सीन स्कल्प्टेड देखने को मिल जाते हैं। Describe the significance of temple building in the sacred centre of Vijayanagar. यहाँ पे हमारे जो हमारी पूरी हिस्ट्री रही है इस एरिया की, पालव्स, चालुक्यास, होयसालास, चोलास, इन सबने यहाँ पे टेंपल बिल्डिंग का काम करवाया है। इन सब का मेन पर्पस क्या होता था टेंपल बिल्डिंग करवाने का? डिवाइन से खुद को रिलेट करने का, खुद को गॉडली बताने का, खुद के स्टेटस को बढ़ाने का, खुद के जो सोसाइटी में एक्सेप्टेंस है उसको प्रमोट करने का। एट the end जो हमारे टेम्पल्स थे वो सेंटर्स बन गए थे, centres of learning, centres of religious significance, centres of social, cultural and economic significance. इनकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। इन टेम्पल्स में बहुत सारी एक्टिविटीज़ कराई जाने लगी थी। अब यहाँ पे रूलर्स क्यों कंस्ट्रक्शन कराना चाहते थे, क्यों रिपेयरिंग कराना चाहते थे, क्यों मेंटेनेंस कराना चाहते थे? क्योंकि ऑब्वियसली जब एक रूलर इनको सपोर्ट करता था, अपना पैट्रोनेज देता था इन लीडर्स को, इन टेम्पल्स को, तो उसको भी सपोर्ट मिलता था जनता का, उसको भी रिकॉग्निशन मिलती थी, जिसके कारण वो इनको सपोर्ट किया करता था। विजयनगर किंग्स में हमें देखने को मिलता है कि इनका कहना था कि हम लॉर्ड विरूपाक्षा की जगह पे रूल कर रहे हैं, मतलब उनके अंडर में रूल कर रहे हैं, उनके बिहाफ में रूल कर रहे हैं। तो यहाँ पे जितने भी रॉयल ऑर्डर्स होते थे उनको श्री विरूपाक्षा से साइन किया जाता था, ना कि अपने किंग के उससे। Mention two characteristic features of the temple complexes in Vijayanagar. तो अब यहाँ पे विजयनगर में जो हमारे मेन श्राइन थे उनके ऊपर एडिशंस कराए जाते थे, उन पे हॉल्स बनवा दिए जाते थे, उनके ऊपर गोपुराम्स बनवाए जाते थे। तो ये होते क्या थे, जो हमारे सेंटर्स है उनके ऊपर रॉयल रायल गोपुराम्स या फिर रॉयल गेटवेज बनवाए जा रहे थे। ये बड़े-बड़े गेटवेज बनाए जाते थे, जो सेंट्रल श्राइन के जो टावर्स होते थे उनसे भी काफ़ी ज़्यादा बड़े ये गेटवेज हो जाते थे, जो दिखाते थे कि भाई यहाँ पे टेंपल है, वो आप दूर से ही देख सकते हो कि भाई वो गोपुराम हमें दिख रहा है, मतलब यहाँ पे एक टेंपल होगा। साथ साथ ये, ये भी दिखा रहे हैं भाई कि जो किंग है वो कितना ज़्यादा वेल्दी है, उसके पास कितने सारे रिसोर्सेस हैं, कैसे वो टेम्पल्स में उनको यूज़ कर पा रहा है, तो ये उसकी प्रॉस्पेरिटी, उसकी पावर को भी दिखाते हैं। साथ साथ बाकी फीचर्स भी हैं, जैसे कि मंडप्स और पवेलियंस, यानी कि वो हॉल्स वगैरह जहाँ पे लोग आते थे, एक्टिविटीज़ किया करते थे। साथ साथ लॉन्ग पिलर्ड कॉरिडोर्स जहाँ पे लोग वॉक कर सकते थे, पूरे टेम्पल्स के अराउंड कॉरिडोर्स बनवाए जाते थे। तो ये कुछ फीचर्स हैं, कुछ डिस्टिंक्टिव फीचर्स हैं जो कि हमें विजयनगर के टेम्पल्स में देखने को मिल जाते हैं। How were the halls of the Virupaksha temple used, what were the features of the chariot streets that existed in the temple complex. अब विरूपाक्षा टेम्पल हो गया और विट्ठल टेम्पल हो गया, दोनों इक्वली इंपॉर्टेंट है, इनकी सारी डिटेल्स इक्वली इंपॉर्टेंट है, किसी भी चीज़ को आप इसमें स्किप नहीं करेंगे। हमारे टाइम की बात करें तो एक सेट में विरूपाक्षा टेम्पल आया था, दूसरे सेट में विट्ठल टेम्पल का क्वेश्चन आया था। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि भाई कौन सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दोनों ही आपको पढ़ने पड़ेंगे। तो दोनों की एक एक करके हम डिटेल्स देखेंगे। जो विरूपाक्षा टेम्पल है हमारा, ये कई सालों तक इसका कंस्ट्रक्शन चला। नाइन्थ और टेंथ सेंचुरीज के बीच में यहाँ पे फर्स्ट श्राइन बनाया गया था। फिर ओवर टाइम अलग अलग रूलर्स आए, उन्होंने किसी ने कुछ गोपुराम ऐड कराए, किसी ने कुछ वहाँ पे हॉल्स ऐड कराए। तो ये हमें देखने को मिलता है ऑलमोस्ट हर टेम्पल में यहाँ के।
जो फ्रंट हॉल है हमारे मेन श्राइन के, उसको कृष्णदेव राय ने बनाया था जब वो पावर में आए थे। उसको काफ़ी ज़्यादा पिलर्स से डेकोरेट किया गया था, पिलर्स में कार्विंग्स हमें देखने को मिलती हैं। ईस्टर्न गोपुराम भी हमारे कृष्णदेव राय ने ही बनाया था। होता यहाँ पे क्या था, ये सेंट्रल श्राइन है, लेकिन इसके बाद जो कंस्ट्रक्शन यहाँ पे हो रहे हैं, गोपुराम्स बनवा दिए जा रहे हैं, फिर हॉल्स वगैरह बनवा दिए गए हैं, तो उससे सेंट्रल श्राइन छोटा सा ही है, लेकिन ओवरऑल जो टेंपल है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाता था। अब हॉल्स में अलग अलग जो सॉरी टेंपल में अलग अलग जो हॉल्स बनवाए जाते थे उनके काफ़ी अलग अलग पर्पजेस होते थे। फॉर एग्जांपल कुछ में गॉड्स की इमेजेस को रखा गया है म्यूजिक डांस वगैरह देखने के लिए, कुछ में वहाँ पे डाइटीज़ की मैरिज कराई गई है, कुछ में वहाँ पे स्विंग्स लगाए गए हैं डाइटीज़ के लिए। तो ये अलग अलग चीज़ें कराई जाती थी। स्पेशल इमेजेस को यूज़ किया जाता था, सेंट्रल श्राइन की इमेजेस फिक्स्ड हैं, बाकी बहुत सारी इमेजेस को यूज़ किया जाता था इन अलग अलग जगहों के लिए, इन अलग अलग हॉल्स के लिए, इन अलग अलग फंक्शंस के लिए। अब आता है हमारा Vitthal temple. Why was Vitthal temple of the Vijayanagar empire unique? इसके भी सारे क्वेश्चंस को आप पॉज करके पढ़ लीजिएगा। हम सीधे इसका डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं ताकि कुछ भी क्वेश्चन आएगा आपसे बन रहा होगा। इसका डिस्क्रिप्शन देखने के पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, हमें बहुत अच्छा लगता है आप हमें सपोर्ट करते हैं, और अपने एक दोस्त के साथ एटलीस्ट शेयर करिए। आप अपना दस सेकेंड लगाएंगे, उससे हमें बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। अब हम सीधे इसका डिस्क्रिप्शन देखते हैं। विट्ठल टेम्पल में जो मेन डाइटी थे, प्रिंसिपल डाइटी, वो थे लॉर्ड विट्ठल, जो कि महाराष्ट्र साइड में वर्शिप किए जाते थे। लेकिन अब यहाँ से साउथ साइड में भी इनकी वर्शिपिंग होने लगी थी। बेसिकली जो यहाँ के रूलर्स थे वो बाकी ट्रेडिशंस की तरफ भी जा रहे थे, तो ये कल्चर भी यहाँ पे प्रमोट हो रहा था। इस टेम्पल में काफ़ी ज़्यादा हॉल्स थे बाकी टेम्पल्स की तरह ही, लेकिन यहाँ की यूनिक चीज़ क्या थी, यहाँ का जो श्राइन था वो एक चैरियट की तरह डिज़ाइन किया गया था, यानी कि एक रथ की तरह का शेप उसको दिया गया था। साथ साथ यहाँ पे चैरियट स्ट्रीट्स भी बनाई गई थी स्ट्रेट लाइन में, तो ये एक यूनिक फीचर था कि यहाँ पे रथ टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, चैरियट स्ट्रीट्स बनाई गई है, नीचे वॉल्स लगाई गई हैं, साइड पे यहाँ पे पवेलियंस बनाए गए, हॉल्स जहाँ पे हमारे जो मर्चेंट्स वगैरह हैं वो अपनी शॉप्स लगाते थे। तो पूरा एक यूनिक डिज़ाइन है इस विट्ठल टेम्पल का। तो ये एक यूनिकनेस है जिसका क्वेश्चन क्वेश्चन बोर्ड में पूछा जाता है। इसके बाद ऐसा नहीं था यार कि जो सिर्फ किंग्स थे वही यहाँ पे टेम्पल कंस्ट्रक्शंस का काम करते थे, जो लोकल नायक्स थे वो भी यहाँ के टेम्पल्स वगैरह हो गए, गोपुराम्स वगैरह हो गए, उनको बनवाया करते थे। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि एक सेट में आया था विट्ठल टेम्पल, दूसरे में आया था विरूपाक्षा टेम्पल, लेकिन एक तीसरा सेट भी था जिसमें इस तरीके से एक जनरल क्वेश्चन पूछा गया था कि describe the main features of the temples of Vijayanagar. तो इसको हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। हमने बात करी गोपुराम्स की, मंडप्स की, हमने पूरे फीचर्स देखे अलग अलग टेम्पल्स के। तो अब यहाँ पे एक जनरल क्वेश्चन है जिसको आपको उन सब चीज़ों को डिस्क्राइब करना पड़ेगा। तो इसका आंसर मैं नहीं देने वाला हूँ, इसका आंसर आप खुद से दीजिए, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करिए, जिससे नहीं बनेगा वो कमेंट पढ़ सकता है, जिससे बन रहा होगा वो प्रैक्टिस के लिए यहाँ पे खुद से आंसर करेगा। तो ये क्वेश्चन आपके लिए मैं छोड़ता हूँ। होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब, और कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, हम हाजिर हो जाएंगे। Bye bye, thank you so much.